नवस्कार दोस्तों, रिसेंटली हम सबने स्वतंतरता दिवस यानि इंडिपेंडेंस दे मनाया और इंडिपेंडेंस दे को मेरे दिमाग में खयाल आया क्या हम सब फिनेंशली इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें हूं उसी प्रयास के रूप में दोस्तों आज ये वीडियो आपके समख्ष financial literacy की एक सीरीज के रूप में प्रस्तुत है तो दोस्तों यहां आपके सामने बात रखता हूं कि what is financial independence के वित्तिय सोतंतरता क्या हो सकती है हाला कि इसकी कहीं पर कोई universal definition नहीं है एक ideal definition financial independence की होगी where financial independence could be having enough wealth to live a life of comfort without need to work तो नाचोली आप कहेंगे के वाटिया जी ये तो एक आदर्श परिवाशा है ऐसा होना कतरी संबव नेगी तो एक अगली परिवाशा रखने की कोशिश करता हूं कि financial independence में also mean a person's capacity to be able to meet his financial obligation without any help from others कि हम third parties के उपर औरों के उपर अपनी dependency financial obligations के संदर्भ में न रखें और हमें जितनी वित्ती आवशकता है वो हम स्वयम अपने स्रोत से अपनी earning से पूरी कर पाएं और एक बहुत बड़ा चीज आएगा सर यहां पर कि हमारे इंडिया में फिनेंशल इंडिपेंडेंस को शायद इस प्रकार से भी देखा जाए कि मैं जब तक एक यंग एज में हूं तब तक मैं अपने से इस प्रकार से अरेंज कर लेता हूं कि मेरी डिपेंडेंसी अदर्स पर नहीं है और जब मैं रिटार्ड लाइफ के करीब जाता हूं तो भी मेरी दूसरे व्यक्तियों पर या दूसरे स्रोत पर डिपेंडेंसी कम हो जाती है हाला कि मैं यह कह सकता हूँ कि financial independence का अलग-अलग व्यक्तियों के हिसाब से अलग-अलग परिवाश्य डवलप की जा सकती है तो दोस्तों मेरे दिमाग में जो concept आया financial independence का तो मैंने इस पर जब विचार किया तो I thought कि why financial independence is required या मेरे thought process में क्या-क्या चीजें हो सकती है कि हमारा social structure इस प्रकार का है कि हम एक family में जीते हैं उस family में एक दूसरे को support करते हैं जो minors होते हैं उनको पढ़ाई के रूप में support करना उनकी needs को support करना किसी बच्चे की जब परिवार में बेटे की या बिटिया की शादी होती है उस समय हमें financial resources के आवशकता पड़ती है किसी प्रकार से घर में हारी बिमारी हो स्वयम किया family members की तो हमें financial independence देखनी पड़ती है social structure के साथ साथ हमारा society का security measures social security measures भी weak हैं अप एक्षा कत रूप से developed countries से जैसे for an example अगर कोई व्यक्ति private sector से retire है तो किसी प्रकार से उसको सरकारी साहता कि इस पर प्रावधान नहीं है तो उस व्यक्ति को सोचना है कि जब मेरी superannuation किये जाएगी तो मेरी financial independence किस प्रकार से maintain रहेगी most of the Indian population as I said earlier also is self-employed sir तो जब हम self-employed structure पर काम करते हैं तो हमारे लिए financial independence उस समय maintain करना जब मैं काम नहीं भी कर रहा एक बहुत बड़ा challenge होता है challenge on investment providing good returns बहुत बड़ा challenge दोस्तों जो आने वाले समय में है भारतवासियों के समय आने वाला है वो क्या है कि आप interest rates बहुत कम रहेंगी ऐसा दिखता है या कम रहने की सम्भावना है तो ऐसे में sir आपके पास में investment option क्या हूं जो आपको भविश्य के लिए आपकी financial independence maintain करने में सायर हूं इसी प्रकार दोस्तों अगर मैं यह बात करूं कि proportion of risk bearing investment as compared to non risk bearing investment मैं क्या maintain करता हूं क्योंकि for an example आप risk free investment मानते हैं एक bank की FD को कि किसी PSU bank में मैं अपनी FD रख लो तो यह एक प्रकार का non risk bearing investment हुआ लेकिन यह return आपको hardly 5%, 4%, 6% का return देता है अब risk bearing में आप चले जाए for an example share market mutual fund कई वार mool तक को भी खत्रा रहता है तो आपकी financial independence जो चाहिए sir वो इन सब factors को देखते हुए बनाना उसको बहुत जरूरी है अब यह financial independence हम कैसे कर सकते हैं इसके लिए कुछ महत्पूर्ण basic questions का answer भी समझना या आपको सहम उन questions का answer develop करना जरूरी होगा तो यह questions दोस्तों जिन पर मैं आपसे चर्चा करना चाहता हूं मेरे पास इनका answer नहीं है पर मैं एक questions आपकी और थ्रो करना चाहता हूं कि आप इन questions का answer ढूंडे ठीक है यानि आप यह सोचें कि how much is your monthly expense on maintenance including food house clothing etc यानि रोटी कपड़ा मकान पर किसी एक परिवार के या किसी व्यक्ति के मंतली घर्चे क्या है क्या आप उसी लेवल पर कमा रहे हैं या आप उससे अधिक कमा रहे हैं आपके future obligations भविश्य में क्या क्या obligations आने वाले हैं for an example बच्चों की higher education किसी प्रकार से शादी की व्यवस्था करना या higher studies के बारे में सोचना are you saving for future needs today or you will complete them as and when they will arise in future आपकी financial independence इस प्रकार भी तैकी जा सकती है कि आप भविश्य की जरूरतों के लिए क्या आज वास्तम में कुछ बचा पा रहे हैं हाला कि मैं मानता हूं दोस्तों भारत में लोगों की बच्चत की प्रवर्ति अभी भी अच्छी है क्योंकि हम conservative माहौल में थोड़े प्रकार से तैयार होते हैं तो हम यह मानते हैं कि future की uncertainty को सेव करने के लिए हमें कुछ पैसा रहना चाहिए अब for an example sir corona के period ने बहुत सारे लोगों को यह भी बात दिखाई कि जब lockdown लग गए एक self-employed परिवार यह self-employed विक्ति को घर बैठना पड़ा तो उसके पास कितने महीने का buffer था जिससे वो अपने घर के रहन सेंट को maintain कर पाए इस प्रकार के questions का दोस्तों answer डूनना बहुत ज़रूई how much of your income goes towards EMIs आपकी salary का आपकी income का कितना हिस्सा EMIs में चला जाता है अगर आप आज से दो दशक तीन दशक पहले की बात करेंगे सर तो लोग किस्तों पर उतने नहीं चलते थे जितना आज आपका जीवन किस्तों पर चलता है से for an example आपने home loan भी ले रखाया, car loan भी ले रखाया, credit cards भी चल रहे है, personal loan भी चल रहे है यह सब चीज़ें सर आपकी financial independence को बहुत हर्त तक प्रभावित करती है कुछ और questions देखेगा सर, are these EMIs, चो अभी मैंने आपसे EMIs की बात करी, यह EMIs आप appreciable asset के लिए दे रहे हैं For an example, आपने car loan लिया, तो सर, car की तो value year on year as you will use घिरेगी, तो क्या वहाँ पर loan लेकर के car लेना जरूरी था क्या, मैं आपको कोई भी चीज के लिए final conclusion नहीं देरा सर, लेकिन मैं आपकी financial independence draw हो सके, उसके लिए कुछ questions आपके सामने रख रहा हूं For an example, आपने home loan लिया, तो क्या जो property आप ले रहे हैं वो आपको appreciable asset लगती है क्या, how much amount you expect to receive from your investment at the time of super renovation, आप जब अपनी retirement planning करते हैं, आजकल बहुत से लोग बोलते हैं कि भट्या जी मैं तो 45 साल की उमर में, 50 साल की उमर में, 55 साल की उमर में ही सोचता हूं, कमाना छोड़ है, तो दोस्तों वो जो return आप expect कर रहे हैं, उसके लिए आपके पास में corpus की तयारी आज क्या है, have you planned for any kind of sudden accident affecting your earning capacity, कि किसी प्रकार से अगर कोई व्यक्ति काम करना यकायब बंद हो जाए किसी बीमारी की वज़े से या किसी business के बंद होने से, तो ऐसी परिस्तती में उस sudden accident क को face करने का उसके पास में क्या प्लान है, आगे देखेगा sir, have you covered yourself with a good term plan in a reasonable medical insurance, क्या आपने अपने लिए एक अच्छा insurance का term plan या एक reasonable medical insurance plan ले रखा है क्या, are you are saving invested in unsecured loan, मैंने ऐसा भी देखा, कुछ लोग sir क्या करते हैं, कि unsecured loan के रूप में किनी parties को पैसा देते हैं, आपने अपना पैसा किसी वेक्ति को उधार दिया, उनका business था, वो business किसी प्रकार से बंध हो गया, अब वो वेक्ति ब्याज तो छोडिये sir, मूल का भी संकट पैदा हो गया, have you segregated your saving into various categories or they are centralized into few modes, जैसे कुछ लोगों का real estate पर बहुत exposure है sir, तो अब real estate मानलीजे किसी वज़े से suddenly fall कर जाती है, या आप बेचना चाहते हैं, बेच नहीं पा रहें, तो ये चीजें दोस्तों, ये questions के answer जानना, खुद के लिए इन answers को develop करना, अपनी financial position को सही रूप से assess करना, मैं मानता हूं बहुत जरूरी है for attaining the target of financial independence for yourself and your family. अब ideally दोस्तों, अगर मैं financial independence के बारे में सोचों, तो मेरे पास में sources क्या हो सकते हैं, और मैं इसे दो तरीके से देख सकता हूं, कि मेरी financial independence, मेरी active life में, मेरी young age के दोरान आजाए, या वो financial independence at the time of retirement, तो at least सुनिश्चित हो, तो naturally दोस्तों, हमें कुछ regular source of income in form of maybe pension, अगर मैं retirement के आसपेक्स से देखूं, annuity जो insurance companies से return आता है, interest के रूप में, rent के रूप में, dividend के रूप में देखा जा सकता है, इसी प्रकार से दोस्तों financial independence आने के लिए आपको अपने आपको कुछ हद तक risk-free करना जरूरी है, और वो risk-free कैसे होंगे सर आप, जब आप एक अच्छा के रूप में, आपके पास में कोई insurance कवर हो, आप अपनी planning of investment किस प्रकार से करते हैं, कि जब आपको जैसे जरो तो वो investment बेचे जा सके, जैसे for an example, real estate में किया गया investment दोस्तों एकदम से नहीं बिगता, लेकिन share market, mutual fund, FDs, आप जब चाहें, उनको cash में convert कर सकते हैं, कहने का म होड़ेगा, वो appropriate combination ही आपकी financial independence को achieve करने में helpful रहेगा, अब एक million dollar question सर आपके सामने रखता हूं, how to achieve your target, क्या आपने मान लीजे, इस वीडियो से प्रिरित होकर के अपनी financial independence की तयारी करना सुनिश्चित किया, और मेरा purpose भी है, कि मैं आपको इस वीडियो के through financial independence के लिए प्र target achieve कैसे होगा सर, तो मेरा पहला suggestion है कि take help of your friends, investment advisor और consultant, चाहे हो कोई charter accountant हो, tax consultant हो, investment consultant हो, आप उनकी मदद लीजे, इसी के साथ दोस्तों, मैं ये भी कहना चाहूंगा, ये बात चोड़ना चाहूंगा, कि जो भी आपको suggestion मिले, friends से, investment consultant से, या investment advisor से, उसको आप blindly ना follow करें, उसके अनुरूप फिर तैय करें कि जो advice आपको मिली है, वो आपको कितनी suit करती है और आप उसमें से किस option को तरजीत या importance देते हैं, एक और important बात दोस्तों मैं आद दिना चाहूंगा, कि review your investment from time to time and turn the investment, time to time sir अपने investment को review करना, कि मैं कहा invest किया था, अब किस level तक आ चुका क्या मुझे उस investment के प्रारूप को बदलने की कोई जरूत भी है क्या, इस विशे पर भी दोस्तों विचार करना बहुत जरूरी है, एक और बार, be a financially literate person, मेरा मानना है sir और मैं अपने channel के थू बार बार या आवाज उठाता रहता हूं, कि इंडिया में financial literacy की rate बहुत कम है, financially, अपने आपको सही प्रकार से decision लेने में कही न कहीं चूप करते हैं, और उस चीज का नतीज़ा यह होता है sir, कि आपने बड़ी hard and money किसी investment के option में लगाई, और जब जरूत पढ़ा तो वो या तो आपका पैसा मूल ही डूब गया, या आपको return ही नहीं मिल रहा, या आपक investment को time to time review करिए, कुछ market की knowledge भी आपके लिए रखना बहुत जरूरी है, कि आप किसी प्रकार से blindly investment करने की जगे, एक calculated तरीके से investment करने के लिए प्रेवित, तो दोस्तों मैं मानता हूँ, यद भी इंडिया में financial independence का target लेना या financial independence maintain करना एक बहुत challenging wish है, ठीक है, लेकिन फिर भ बोलूँ, expense planning बोलूँ, loan planning बोलूँ, जब आप इन सब चीजों का combination बना के चलेंगे और आप financial literacy को लेकर के आगे बढ़ेंगे, तो मेरा मानना है sir, कि you will certainly be able to attain the level of financial independence for yourself and your family, और इनी शुब कामनाओं के साथ sir, कि आप एम आपका परिवार financially independent बने, मैं आज की अपनी वीडिय finance के विशे पर आपके कुछ प्रिश्णों तो आप मुझे लिख सकते हैं, मैं उनका उत्तर देने की जरूर कोशिश करूँगा, मेरे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत दन्यवाद, जय है